हमारे बुजुर्ग, दादा दादी और माता पिता ने हमेशा हमारे लिए सब कुछ किया है। अब वक्त आ गया है कि हम उनके लिए कुछ करें। आपका एक छोटा सा कदम, एक लाइक और सब्सक्राइब उनकी आवाज को बुलंद कर सकता है। हम कब तक हाथ फैलाते रहेंगे? आइए एकजुट होकर उनकी पेंशन के हक की मांग करें। आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस संदेश को जितना हो सके शेयर करें और हमें एक मिलियन लाइक्स तक पहुंचने में मदद करें। क्या आप हमारे बुजुर्गों का सहारा बन सकते हैं? EPS पचानवे हायर पेंशन, सुप्रीम कोर्ट और सरकार को EPFO कर रहा नजरअंदाज। कानूनी लड़ाई की राह पर निकले कर्मचारी ईपीएस पचानवे हायर पेंशन को लेकर भिलाई स्टील प्लांट के ग्यारह हजार कर्मचारी चिंतित हैं। EPFO की खामोशी के खिलाफ वे कानूनी लड़ाई की राह पर हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के आदेश का अनुपालन नहीं हो रहा। ईपीएस पचानवे हायर पेंशन, भारतीय स्टील उद्योग के अग्रणी भिलाई स्टील प्लांट बीएसपी के ग्यारह हजार से अधिक अधिकारी और कर्मचारी ईपीएस पचानवे हायर पेंशन योजना को लेकर चिंतित हैं। यह चिंता कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO की खामोशी से उपजी है, जिसने इस योजना के अंतर्गत पेंशन के विस्तार के आवेदनों को लटकाए रखा है। ईपीएस पचानवे हर पेंशन क्यों है जरूरी? पचानवे हायर पेंशन योजना का मूल उद्देश्य सेवानिवृत्ति के बाद कर्मचारियों को बेहतर जीवन सुनिश्चित करना है। यह योजना विशेष रूप से उन कर्मचारियों के लिए महत्वपूर्ण है जिन्होंने अपने करियर के दौरान महत्वपूर्ण योगदान दिया है और अपनी अंशदान राशि को बढ़ाया है। समस्याएं और संघर्ष। भिलाई स्टील प्लांट के पूर्व वित्तीय महाप्रबंधक बी एन अग्रवाल ने इस कारण को आगे बढ़ाने के लिए संघर्ष की कमान संभाली है। उनका मानना है कि EPFO द्वारा देरी के कारण न केवल पेंशन भोगियों का अधिकार प्रभावित हो रहा है, बल्कि यह कानूनी प्रक्रिया का भी उल्लंघन है। कानूनी मोर्चा भिलाई स्टील प्लांट के पीएफ ट्रस्ट और सुप्रीम कोर्ट के निर्णयों को आधार बनाकर यह लड़ाई अब कानूनी रूप ले चुकी है। EPFO के रवैये के खिलाफ उठाया गया यह कदम विभिन्न न्यायिक और प्रशासनिक चुनौतियों को सामने लाता है। वित्तीय जटिलताएं द्वारा जारी डिमांड नोटिस के बाद जमा किए गए लाखों रुपए वापस कर दिए गए, जिससे पेंशन भोगियों में असंतोष और निराशा बढ़ी है। इससे यह प्रश्न उठता है।
कि आखिर EPFO की मंशा क्या है और यह वित्तीय प्रबंधन में कैसे योगदान दे रहा है। नैतिक और न्यायिक प्रश्न। बड़ा प्रश्न यह है कि क्या EPFO सुप्रीम कोर्ट के निर्णयों का अनुपालन कर रहा है? यदि नहीं तो क्यों? इस बात को लेकर अधिकारियों और पेंशन भोगियों के बीच मतभेद और तनाव है। ईपीएस पचानवे हायर पेंशन योजना से जुड़े मुद्दे न केवल आर्थिक बल्कि नैतिक और कानूनी चुनौतियों को भी प्रस्तुत करते हैं। यह मामला न्यायिक समीक्षा की मांग करता है और इससे संबंधित सभी पक्षों को समुचित न्याय और निष्पक्षता की उम्मीद है। ईपीएस पचानवे पेंशन भोगियों की मांगें पूरी करे मोदी सरकार। आर्थिक संकट से जूझ रहे पेंशनर्स के लिए पर्याप्त नहीं एक हजार रुपये न्यूनतम पेंशन। कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पंचानवे के अंतर्गत पेंशन भोगियों ने न्यूनतम पेंशन सात हजार पाँच सौ रुपये करने की मांग की है। उनका कहना है कि वर्तमान पेंशन पर्याप्त नहीं है और सरकार से तत्काल राहत की आवश्यकता है। ईपीएस पचानवे भारत की कर्मचारी पेंशन योजना ईपीएस उन्नीस सौ पंचानवे के अंतर्गत आने वाले लाखों पेंशन भोगियों के सामने आर्थिक अनिश्चितताओं का बड़ा संकट खड़ा है। इस समय जब न्यूनतम पेंशन केवल एक हजार रुपये प्रति माह है, वहीं पेंशन भोगियों की मांग है कि इसे बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रुपये किया जाए। यह मांग इसलिए भी ज्यादा प्रासंगिक हो जाती है क्योंकि अनेक पेंशन भोगियों का कहना है कि वर्तमान में मिलने वाली पेंशन उनके जीवनयापन के लिए नाकाफी है। मुंबई के आज़ाद मैदान में एक सभा के दौरान कमांडर अशोक राउत ने दावा किया कि प्रतिदिन 200 से 250 पेंशन भोगी असमय मौत को प्राप्त हो रहे हैं क्योंकि उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत नहीं है। इस तरह की चिंताजनक स्थिति में पेंशन भोगियों की ओर से मोदी सरकार से तत्काल अंतरिम राहत प्रदान करने की मांग की गई है। सोशल मीडिया पर इस मुद्दे पर सक्रिय रहे बस्करन सुब्रमण्यम अय्यर ने भी इसी बात को उठाया है कि सरकार को गरीब पेंशन भोगियों की ओर से तत्काल सहायता की आवश्यकता है। उनका कहना है कि इस संकट के समय में सरकार को चाहिए कि वह पेंशन भोगियों के दुख दर्द को समझे और उनकी मदद करे। सी उन्नीकृष्णन की निराशा इस बात से भी झलकती है कि वर्तमान सरकार से उन्हें कोई विशेष उम्मीद नहीं है। उनके अनुसार सरकार का रवैया पेंशन भोगियों के प्रति उदासीन बना हुआ है, जिससे उनकी निराशा और बढ़ जाती है। इस मामले पर रिचर्ड फ्रीमैन और वादिराजा राव जैसे प्रभावित पक्ष भी यह महसूस करते हैं कि नेताओं की नरमी और देरी से नीतियां लागू करने की प्रक्रिया ने पेंशन बढ़ोतरी में विलंब को जन्म दिया है। यह समय सरकार के लिए एक चुनौती के रूप में है, जहां उन्हें यह दिखाना होगा कि वह वास्तव में देश के वरिष्ठ नागरिकों के हित में कैसे कदम उठा सकती है। पेंशन भोगियों की बढ़ती हुई मांग और आर्थिक तंगी के इस दौर में न्यूनतम पेंशन में वृद्धि न केवल उनकी जरूरत है बल्कि उनका अधिकार भी है। चार परसेंट दा हाइक्ड लो जी दा में हो गई चार परसेंट की बढ़ोतरी, सरकार ने दी खुशखबरी। चार परसेंट दा हाइक्ड मिजोरम सरकार ने गुरुवार को अपने कर्मचारियों के महंगाई भत्ता डियरनेस अलाउंस में नवंबर से चार प्रतिशत की बढ़ोतरी के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी। एक अधिकारी ने बताया कि मुख्यमंत्री लालदुहोमा की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में यह फैसला लिया गया। चार परसेंट दा उन्होंने कहा कि दा में बढ़ोतरी क्रिसमस का उपहार है और यह नवंबर से लागू होगी। अधिकारी ने बताया कि भत्ते में वृद्धि से सरकारी कर्मचारियों को मूल वेतन का 40 प्रतिशत दा के रूप में मिलेगा। मंत्रिपरिषद ने राज्य मानवाधिकार आयोग की स्थापना और इसके अंतर्गत 16 पदों के सृजन के प्रस्ताव को भी मंजूरी दी। गुवाहाटी उच्च न्यायालय ने हाल ही में मिजोरम सरकार को राज्य मानवाधिकार आयोग स्थापित करने का निर्देश दिया है। मुख्य न्यायाधीश विजय बिश्नोई और न्यायमूर्ति माइकल जोथानखुमा की खंडपीठ ने मिजोरम सरकार को आयोग गठित करने के लिए दो महीने का समय दिया। मिजोरम राज्य सरकार के कर्मचारियों के दामे हुई है चार परसेंट बढ़ोतरी। चार परसेंट दा मिजोरम सरकार ने नवंबर से अपने कर्मचारियों के लिए महंगाई भत्ते में चार परसेंट की बढ़ोतरी को मंजूरी दे दी है। एक अधिकारी ने बताया कि यह निर्णय मुख्यमंत्री लालदुहोमा की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक के दौरान लिया गया। केंद्रीय कर्मचारियों को जल्द मिलेगी दा की गुड न्यूज। त्योहारी सीजन शुरू हो चुका है, ऐसे में केंद्र सरकार के कर्मचारी बेसब्री से अपने वेतन में बढ़ोतरी का इंतजार कर रहे हैं। वे सातवें वेतन आयोग के तहत अक्टूबर में महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी की घोषणा का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। अभी दा मूल वेतन का 50 परसेंट है, जिसे मार्च 2024 में 4 परसेंट की बढ़ोतरी के बाद बढ़ाया जाएगा। इस समय उम्मीद है कि केंद्र सरकार केंद्रीय कर्मचारियों के लिए 4 परसेंट महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी कर सकती है। इसके अलावा सरकार द्वारा दिवाली से पहले अक्टूबर में दा वृद्धि की घोषणा करने की उम्मीद है, क्योंकि पिछले साल अक्टूबर के पहले सप्ताह में दा में वृद्धि की गई थी।
एक करोड़ से ज्यादा केंद्रीय कर्मचारियों को मिलेगा तोहफा। केंद्र सरकार अपने कर्मचारियों के वेतन को उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर समायोजित करके उन्हें महंगाई से निपटने में मदद करने के लिए महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी करती है। अभी एक करोड़ से ज्यादा केंद्रीय सरकारी कर्मचारी और पेंशन भोगी इस भत्ते का लाभ उठाते हैं, जो बढ़ती जीवनयापन लागतों को संतुलित करने में महत्वपूर्ण है। ऐसे होती है दा बढ़ोतरी की गणना। केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए दा वृद्धि का फॉर्मूला पिछले 12 महीनों के अखिल भारतीय उपभोक्ता मूल्य सूचकांक या आईसीपीआई के औसत पर आधारित है, जिससे यह सरकारी कर्मचारियों के लिए वेतन गणना का एक महत्वपूर्ण पहलू बन जाता है। देखें वेतन में कितनी वृद्धि हो सकती है। केंद्र सरकार की ओर से दा की घोषणा सरकारी कर्मचारियों को उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के अनुसार उनके वेतन को समायोजित करके मुद्रास्फीति से निपटने में मदद करती है। उदाहरण के लिए, यदि अठारह हजार रुपये के मूल वेतन वाले किसी कर्मचारी को वर्तमान में नौ हजार रुपये दा मिल रहा है, तो तीन परसेंट की बढ़ोतरी लागू होने पर उनके मासिक भत्ते में पाँच सौ चालीस रुपये की वृद्धि हो सकती है। यदि केंद्र सरकार महंगाई भत्ते में चार परसेंट की वृद्धि करती है, तो इससे महंगाई भत्ता डियरनेस अलाउंस बढ़कर नौ हजार सात सौ बीस रुपये हो जाएगा, जो बढ़ती जीवनयापन लागत के बोझ को कम करने के लिए सरकार के प्रयासों को दर्शाता है।